हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 22 अगस्त और आज के इस वीडियो में हम 22 अगस्त से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। डेली की क्विज के लिए आप लोग मुझे Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Telegram पर मैं आप लोगों को डेली के करंट अफेयर की क्विज और पीडीएफ वहीं पर शेयर कर देती हूँ। Telegram में मेरी आईडी है kalyanimam पीडीएफ, आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं, जहाँ ऑलरेडी साढ़े बारह हजार के आसपास स्टूडेंट वहां मुझे फॉलो कर रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हालांकि Telegram की दी भी हुई है। रिवीजन कर लेते हैं कि 21 अगस्त को हम लोगों ने कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़े थे। हमने पढ़ा था कि अभी हाल ही में दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, इन्होंने मेक इंडिया नंबर वन मिशन की घोषणा की है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अभी हाल ही में एक एंटी पर्सनल माइन जो निपुण है इसे इंडियन आर्मी को सौंप दिया है। मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में चार लोग बनाए गए हैं, लक्ष्य सेन, किदाम्बी श्रीकांत, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। इसमें कौन शामिल नहीं है? तो कल जो मैंने ऑप्शन दिया था उसके अकॉर्डिंग पीवी सिंधु शामिल नहीं थी। अभी हाल ही में सिक्किम गवर्नमेंट ने अम्मा योजना और वात्सल्य योजना की शुरुआत की है। अरुणाचल प्रदेश में पहली बार मेडिसिन फ्रॉम द स्काई की शुरुआत की गई। वैसे भारत में पहली बार जो तेलंगाना था इसने सबसे पहली बार मेडिसिन फ्रॉम द स्काई की शुरुआत की थी। अभी हाल ही में खिलाड़ियों को हर डिपार्टमेंट में दो प्रतिशत का आरक्षण देने की घोषणा की है कर्नाटक गवर्नमेंट ने। और भारत का पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है गोवा। ये सभी क्वेश्चन हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित होने वाला जो 65 कॉमनवेल्थ यानी कि राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन है, ये कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका जो आयोजन है ना, ये कनाडा में आयोजित होना है। अब यहाँ मैंने ओपी बिरला की इमेज क्यों लगाई है? क्योंकि भारत की तरफ से, मतलब कि भारत को रिप्रेजेंट ओम प्रकाश बिरला ही करने जा रहे हैं। कॉमनवेल्थ कंट्रीज के बीच में जो करंट के मुद्दे हैं और एक दूसरे देशों के साथ जो राजनयिक संबंध है, ये मजबूत करने के लिए ये बैठक है। पैंसठवां इसका एडिशन है जो कि 20 से 26 अगस्त के बीच में आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ मैंने एक टर्म यूज किया है कॉमनवेल्थ। कॉमनवेल्थ यानी कि राष्ट्रमंडल देश। काफी बार मैंने आप लोगों को बताया है कि राष्ट्रमंडल देश हम उन्हें कहते हैं जो कि कभी ना कभी ब्रिटिश शासन के अधीन रही हो, जैसे कि भारत, अंग्रेजों ने भारत पर भी शासन किया, भारत गुलाम रहा था अंग्रेजों का, तो भारत भी आप कह सकते हैं कॉमनवेल्थ का सदस्य है। लेकिन इसके कुछ अपवाद भी हैं, जैसे कि यूएसए, ये भी ब्रिटिश शासन के अधीन था, लेकिन ये कॉमनवेल्थ का हिस्सा नहीं है। ठीक है, अच्छा, इसे थोड़ा सा आप करंट से अपडेट कर लें कि वैसे कॉमनवेल्थ कंट्रीज की संख्या ना ये पहले 54 थी, लेकिन रिसेंटली ये जून के महीने में ही इसमें दो और कंट्री हैं, गैबॉन और टोगो। गैबॉन और टोगो दोनों अफ्रीकी कंट्री है। लोकेशन यदि आप देखोगे तो यहाँ कुछ इसकी लोकेशन है। ये दोनों ही कॉमनवेल्थ कंट्रीज में शामिल हुई है और इस हिसाब से हम कहें तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज की संख्या अब हो गई है 56। तो मतलब कि ये कॉमनवेल्थ देश इस बात की पहचान है, आप कह सकते हैं कि अंग्रेजों से आजाद होने के बाद एक तरह का बनाया गया ग्रुप है जो कि अपने कल्चर और खेल कूद को प्रमोट करते हैं। जैसे कि रिसेंटली आप लोगों ने देखा कॉमनवेल्थ गेम्स अभी संपन्न हुए हैं। कहाँ आयोजित किए गए थे? इंग्लैंड के बर्मिंघम में। तो ये कॉमनवेल्थ कंट्रीज के बीच में खेलों को प्रमोट करने के लिए एक तरह का आयोजन है जो कि हर साल, सॉरी हर साल नहीं, हर चार साल में होता है। तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज में शामिल नहीं है यूएसए, जबकि ये कॉमनवेल्थ मतलब अंग्रेजों ने इस पर भी शासन किया था, मालदीव इस पर भी किया, लेकिन मालदीव भी, भी इसका सदस्य नहीं है। तो ये कंट्रीज इसकी अपवाद है, ये भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ हम डिस्कशन कर रहे हैं कनाडा के बारे में। तो साउथ अमेरिका के मैप में कनाडा की लोकेशंस आप ऊपर देख सकते हो। कनाडा की कैपिटल हो जाएगी ओटावा, करेंसी हो जाएगी कनाडियाई डॉलर। अभी आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है इसमें 17 या 18 अगस्त को पूछा गया था कि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो जस्टिन ट्रूडो ये कनाडा के प्राइम मिनिस्टर है। आप कनाडा के जस्ट नीचे अमेरिका देख पा रहे हैं, मतलब कि यूएसए, कनाडा और यूएसए दोनों के बीच में एक रिवर है जो मैंने आप लोगों को काफी बार याद कराई है, सेंट लॉरेंस रिवर, जो कि दोनों देशों के बीच विभाजन का कार्य करती है या अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। कनाडा को हाल ही के दिनों में हम लोगों ने और कुछ फैक्ट के कारण याद रखा, जैसे कि फ्री सैनिटरी नैपकिन मुफ्त करने वाला ये दुनिया का पहला देश बना है। इसके अलावा कनाडा में दुनिया का सबसे पुराना पानी खोजा गया है। और इसके अलावा कनाडा में ना प्लांट बेस यानी कि पौधों से बनाई गई दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन ये कनाडा ने ही बनाई थी। जबकि भारत से आप ये रिलेट कर सकते हो, डीएनए बेस भारत की पहली कोरोना वैक्सीन जिसका नाम जायकोव-डी था, तो ये भारत ने डेवलप किया था। स्कॉटलैंड ये किस मामले में पहले स्थान पर रहा? स्कॉटलैंड की लोकेशन आप कुछ यहाँ देख पा रहे हैं, यूके के पास में ही है, मतलब यूके का ही एक हिस्सा है स्कॉटलैंड, जहां अभी रिसेंटली देखिए स्कॉटलैंड का फैक्ट मैंने कनाडा में बता दिया है, माफ कीजिएगा। यहाँ प्लांट बेस्ड वैक्सीन को मंजूरी दी थी ये कनाडा ने, ठीक है। लेकिन जो मैंने आप लोगों को बताया कि सैनिटरी नैपकिन मुफ्त करने वाला जो पहला देश है ये कनाडा है, सॉरी ये स्कॉटलैंड है, कनाडा नहीं। इसे आप अपडेट कर लेंगे, बस इतने याद रखेंगे। और थाईलैंड तो गांजा को औषधि उपयोग के लिए मान्यता देने वाला ये एशिया का पहला देश है, इसलिए ये चर्चे में आया था। खैर इसके अलावा देखो इस क्वेश्चन में तो हम इवेंट की बात कर रहे हैं ना, कि कोई सी कंट्री है जो किसी न किसी इवेंट को होस्ट करने जा रहा है, तो चलो वैसे ही हम अपडेट कर लें यदि। तो कनाडा का तो डिस्कशन हमने कर लिया, स्कॉटलैंड ने क्या होस्ट किया था? तो कोप 26 स्कॉटलैंड के ग्लासगो में हुआ था अभी 2021 में। Bharat next year G twenty summit host करेगा, इस साल का तो बाली इंडोनेशिया में हो रहा है। और थाईलैंड की जो कैपिटल है बैंकॉक, यहाँ नौवां इंडो थाई आयोग की बैठक अभी हाल ही में आयोजित होने वाली है। अगला प्रश्न, सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो January के महीने में आयोजित किया जाएगा अगले साल, यानी कि 2023 में प्रवासी भारतीय दिवस की जो मेजबानी है ये करने जा रहा है इंदौर, 9 और 10 January को ये होगा।
9 January को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन ना जो महात्मा गांधी जी थे ये साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस 9 January को मनाया जाता है। इंदौर होस्ट करेगा तो इंदौर की लोकेशन मध्य प्रदेश के नक्शे में आप यहाँ देख सकते हैं। इंदौर ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये बसा हुआ है खान नदी के किनारे में। भारत की सबसे स्वच्छ सिटी है ही, होलकरों की इसे राजधानी कहा जाता है और प्रसिद्ध जो होलकर स्टेडियम है ये भी यही है। एक एयरपोर्ट है देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट, ये भी यहीं स्थित है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ये अभी हाल ही में यहाँ एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी, सीएनजी यानी कि compressed natural gas, bio CNG plant का उद्घाटन इसी इंदौर से किया था। साथ ही भारत का पहला वाटर प्लस शहर ये तो इंदौर ही हो जाएगा, ठीक है। और अभी आ, कल परसों मैंने आप लोगों को मंडला के बारे में बताया था, भारत का पहला आदिवासी साक्षर जिला ये बना है। बालाघाट जहाँ का लिंगानुपात मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा है और इसी के चिन्नौर चावल को जीआई टैग मिला है। होशंगाबाद का नाम बदल करके नर्मदापुरम किया गया है। फिर इंदौर के पास ही आप यहाँ देख पा रहे हो झाबुआ, झाबुआ में कड़कनाथ मुर्गा जिसे जीआई टैग मिला है। फिर इसके अलावा जबलपुर, जबलपुर में नर्मदा नदी पर बना एक प्रमुख बांध है, बहुत बड़ा बांध है, बरगी बांध। साथ ही धुआंधार जलप्रपात भी यही है। फिर इसके अलावा भोपाल, भोपाल में भारत का पहला world class railway station Kamlapati railway station बना। तो ये इंदौर और इसके आसपास की लोकेशन यहाँ से हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है। अदर ऑप्शन की बात करें तो दिल्ली क्या होस्ट कर रही है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की जो सातवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक है ये दिल्ली में आयोजित होनी है। गुजरात का जो गांधीनगर है ये यहाँ डेफ एक्सपो आयोजित किया जाएगा। रक्षा मंत्रालय के द्वारा हर दो साल में ये आयोजित किया जाता है। और 21 जून को क्या मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। तो योगा डे के मौके पर ना जो थीम स्टेट या शहर था ये मैसूर ही था, जो कि कर्नाटक में है। और इस बार के योगा डे की थीम क्या थी? योगा फॉर ह्यूमैनिटी, यानी कि मानवता के लिए योग। अगला प्रश्न, विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश के आधिकारिक दौरे पर गए हैं अभी अगस्त 2022 में? तो विदेश मंत्री एस जयशंकर अभी हाल ही में ब्राजील, अर्जेंटीना और पराग्वे इन तीनों देशों के आधिकारिक दौरे पर गए हैं। लोकेशन से हम समझेंगे तो बेहतर समझ सकते हैं कि ये तीनों देश एग्जिस्ट कहाँ करते हैं। ब्राजील की लोकेशन मतलब ऊपर वाला हिस्सा ना नॉर्थ अमेरिका का है, जहां भी मैंने आप लोगों को यदि देखोगे तो नॉर्थ अमेरिका की लोकेशन ये बताई थी, जहां कनाडा, यूएसए और मैक्सिको है, है ना। फिर ये आपका सेंट्रल अमेरिका और इसके बाद साउथ अमेरिका। इसी साउथ अमेरिका को अब मैं जूम करके दिखा रही हूँ। तो साउथ अमेरिका के मैप में ये ब्राजील है, ब्राजील से ही नीचे यदि आप देखोगे तो पराग्वे, और पराग्वे से सीमा साझा कर रहा है अर्जेंटीना। इन तीनों देशों के आधिकारिक दौरे पर गए हैं विदेश मंत्री एस जयशंकर। मतलब ये जो लैटिन अमेरिकी कंट्री है इसके साथ भारत के संबंध को और बढ़ावा देने के लिए आ, मतलब भारत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एस जयशंकर, क्योंकि अमेरिका और यूरोप में इस समय मंदी है तो इसका फायदा उठाना चाहता है भारत। और भारत वैसे विकासशील देश है तो इन विकसित देशों की तरह भारत भी कैसे डेवलप कर सकता है खुद को, इसके लिए भारत को रिप्रेजेंट करने के लिए और भारत के साथ जो ट्रेड है या आप कह सकते हैं राजनयिक संबंध, इसे मजबूत बनाने के लिए एस जयशंकर तीन देशों के दौरे पर गए हैं। अब यहाँ आप लोगों को एक टर्म दिखाई दे रहा होगा लैटिन अमेरिका।
लैटिन अमेरिका मैं समझाऊंगी क्या है, पहले हम जान लेते हैं कि लैटिन अमेरिका पर भारत की नजरें क्यों हैं। इन कंट्रीज को ना Bharat textile, pharma, plastic, machinery, chemicals, इन सभी चीजों का निर्यात करता है और भारत चाहता है कि इसके अलावा भी जैसे कि gems and jewellery, leather goods, इन सभी चीजों में भी भारत की जो पहचान है इन लैटिन अमेरिकी कंट्रीज पर पड़े। इसलिए भी भारत चाहता है कि इन देशों के साथ इसके अच्छे संबंध मजबूत हो। अभी लैटिन अमेरिकी देश कहने का क्या मतलब है वही मैं आप लोगों को समझाना चाहती हूँ। ऊपर तो नॉर्थ अमेरिका आप लोगों ने देख लिया, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका के बाद ये जो आप देखते हैं ना, ये वाला हिस्सा मैक्सिको के बाद यदि आप देखोगे, ये आपका पूरा कहलाता है मिडिल अमेरिका, ये मैक्सिको, और इसके बाद फिर वेनेजुएला कोलंबिया को यहाँ से ले लो। साउथ अमेरिका से दो कंट्री वेनेजुएला कोलंबिया और बीच का पूरा यहाँ से मैक्सिको, ये पूरा आपका कहलाता है मिडिल अमेरिका। लेकिन एक सेंट्रल अमेरिका पढ़ा होगा ना आप लोगों ने, सेंट्रल अमेरिका अलग है। कैसे अलग है? सेंट्रल अमेरिका में ना मैक्सिको नहीं लेंगे, मतलब कि सेंट्रल अमेरिका में ये क्यूबा, ये छोटी छोटी कंट्रीज को लेंगे, ये केवल सेंट्रल अमेरिका कहलाएगा। लेकिन मिडिल अमेरिका का डिस्कशन आ गया, मतलब ये भी शामिल हो गया, ठीक है। अब जो मैंने कहा है लैटिन अमेरिका, लैटिन अमेरिका कहने का मतलब है कि पूरा साउथ अमेरिका, ये देखिए ये पूरा साउथ अमेरिका और जो मिडिल अमेरिका हमने डिस्कस किया, यानी कि मैक्सिको से लेके ये जो पूरा क्षेत्र है ये पूरा कहलाता है आपका लैटिन अमेरिका, समझ गए। तो लैटिन अमेरिकी देश में जो तीन प्रमुख देश हैं, ब्राजील, पराग्वे और अर्जेंटीना, इन तीन देशों के दौरे पर गए हैं एस जयशंकर, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे विदेश मंत्री हैं। ब्राजील ना ये साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा देश है जिसकी कैपिटल ब्राजीलिया है, करेंसी ब्राजीलियन रियाल है। जो दुनिया की सबसे चौड़ी रिवर है ना, अमेज़न रिवर या अमेज़न के जंगल आप कह सकते हैं, मोस्टली हिस्सा ना इसका यही फैला हुआ ब्राजील में। एनाकोंडा आपको यही देखने को मिल जाएगा। फिर दूसरी कंट्री पराग्वे, पराग्वे की कैपिटल है असुनसियन, करेंसी है ग्वारानी। और अर्जेंटीना, अर्जेंटीना की कैपिटल ब्यूनस आयर्स है, करेंसी है अर्जेंटीनियाई पेसो। और अर्जेंटीना से ही बिलोंग करते हैं एक फुटबॉल प्लेयर है लियोनल मेसी। फोर्ब्स के द्वारा जारी किए गए दुनिया के सबसे ज्यादा कमाई करने वाले एथलीट की लिस्ट में अर्जेंटीना के जो लियोनल मेसी हैं ये टॉप पर थे, ठीक है। इन्होंने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को इस मामले में पीछे छोड़ दिया था। अगला प्रश्न है, अगस्त 2022 में दही हांडी को किस राज्य ने साहसिक खेल का दर्जा प्रदान किया है? तो दही हांडी ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर, जिसे हम मटकी फोड़ भी कहते हैं। तो इसे साहसिक खेल का दर्जा अभी हाल ही में दे दिया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, देखिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस खेल में पार्टिसिपेट करने वाले जो गोविंदा हैं इन्हें सरकारी नौकरी देने का भी प्रावधान किया गया है। यहाँ मैंने लिखा है दही हांडी उत्सव होता क्या है? जन्माष्टमी के मौके पर किया जाता है, पिरामिड बना करके जो दही से भरी मटकी होती है इसे फोड़ा जाता है। अभी नहीं भी बताऊंगी तो आप लोगों को मालूम है कि जन्माष्टमी में सेलिब्रेट किया जाने वाला फेस्टिवल है। लेकिन इसके अलावा भी ना मतलब ये घोषणा की गई है कि यदि ये जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाएगा, पिरामिड जब बनाया जाता है तो किसी प्रतिभागी की यदि मौत हो जाती है तो मौत होने वाले प्रतिभागी के परिवार को 10 लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता ये प्रोवाइड कराएगी अब महाराष्ट्र गवर्नमेंट। और जो किसी को मामूली खरोच या मामूली रूप से कोई घायल हो जाता है तो उसे 5 लाख रुपए प्रोवाइड कराए जाएंगे। अब महाराष्ट्र की यदि मैं बात करूं तो 1 मई को इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है। अम, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और मुख्यमंत्री तो अभी हाल ही में बनाए गए एकनाथ शिंदे, उद्धव ठाकरे अब नहीं है और राज्यपाल यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी हो जाएंगे। हाल ही के दिनों में मुंबई से रिलेटेड काफी सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ रखी है, जैसे कि ये याद रखना, भारत की पहली डिजिटल बस, भारत की पूरी तरह से पहली डिजिटल बस ये मुंबई से ही चलाई गई। पहली वाटर टैक्सी की शुरुआत ये भी मुंबई से की गई। मुंबई में ही, मतलब जो अरेबियन सी के किनारे स्थित है मुंबई, इसी मुंबई में भारत का पहला फ्लोटिंग यानी कि तैरता हुआ बास्केटबॉल कोर्ट स्थापित किया गया था। अच्छा, कल मैंने आप लोगों से पूछा था ना बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, तो ये 5 होती है। और क्या पढ़ा था हम लोगों ने मुंबई से रिलेटेड कि अभी नितिन जयराम गडकरी ने यहाँ double decker e bus service इसकी शुरुआत की है। इसके अलावा महाराष्ट्र को आप ये रिलेट कर सकते हो, स्किल इंडिया रिपोर्ट में ये टॉप पर रहा है। और एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा सुसाइड केसेस ये महाराष्ट्र में ही होते हैं। तमाशा लावनी यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हो जाएंगे। स्पोर्ट्स यदि हम रिलेट करें तो एक कंबाला भैंस दौड़ प्रतियोगिता है, ये कर्नाटक में होती है, जबकि वो जो जल्लीकट्टू हमने पढ़ा वो तमिलनाडु वाला है। मध्य प्रदेश का जो मलखम्ब है इसे राज्य की खेल घोषित किया गया था मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। और हरियाणा में अभी हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा एडिशन संपन्न हुआ हरियाणा के पंचकुला में, जिसमें टॉप पर हरियाणा ही रहा था। अगला है अंडर 20 वुमेन रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला विजेता कौन बनी है? तो अभी हाल ही में जो अंतिम पंघाल है, एक अमित पंघाल आप लोगों ने पढ़ा होगा, नाम को थोड़ा सा आप देखेंगे, ये महिला है, इनका नाम है अंतिम पंघाल। इन्होंने अंडर 20 वुमेन रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत को पहला गोल्ड दिला दिया है और भारत की तरफ से मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान ये बन गई है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है कि ये जो खेल आयोजित की गई थी इसका आयोजन कहाँ किया गया था? बुल्गारिया के सोफिया में आयोजित किया गया। अब खिलाड़ियों से रिलेटेड यदि राज्य पूछा जाए तो याद रखना ये हरियाणा से बिलोंग करती है अंतिम पंघाल। रूपा चौधरी का भी नाम हाल ही के दिनों में हम लोगों ने पढ़ा था। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 2 मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय बनी थी। फिर इसके अलावा अनाहत सिंह का नाम हम लोगों ने पढ़ा था। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत की तरफ से पार्टिसिपेट करने वाली सबसे कम उम्र की एथलीट अनाहत ही थी। और मीराबाई चानू ने कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलाया था। <clears throat> वेट लिफ्टिंग से रिलेटेड हो जाएंगे। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड है कि रिन्यूएबल एनर्जी डे कब मनाया जाता है, यानी कि अक्षय ऊर्जा दिवस। तो हर साल 20 अगस्त को, देखो 20 अगस्त को आ, मच्छर दिवस भी मनाया जाता है, सद्भावना दिवस भी मनाया जाता है और राजीव गांधी की स्मृति में, और अक्षय ऊर्जा दिवस, ये तीनों दिवस आपके 20 अगस्त को मनाए जाते हैं। यहाँ लिखी भी हुई है प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती भी है। तो अक्षय ऊर्जा दिवस ये 2004 से मनाया जा रहा है। जो रिन्यूएबल एनर्जी है इसके विकास के बारे में लोगों को अवेयर करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है, क्योंकि आप जानते हैं भारत ऑलरेडी है जो कि ई व्हीकल को भी प्रमोट कर रहा है, बायो एथेनॉल प्लांट, सीएनजी आप कह सकते हैं, हाइड्रोजन प्लांट, इन सभी को प्रमोट कर रहा है ताकि रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में भारत बेहतर परफॉर्मेंस कर सके। रिन्यूएबल एनर्जी के कुछ उदाहरण जैसे कि बायोगैस, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत, ये सभी हो जाएंगे। ठीक है, और फिर इंपॉर्टेंट डे पर चले तो फोटोग्राफी डे 19 अगस्त को मनाया गया, 12 अगस्त को एलिफेंट डे मनाया गया, और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस ये भी 12 अगस्त को मनाया गया, जबकि भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस ये 12 January को मनाया जाता है। और 13 अगस्त को क्या मनाया गया है तो वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, अंगदान अंगदान दिवस, ये 13 अगस्त को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है जिसका नाम है पिच ब्लैक, इसका आयोजन किस देश में हो रहा है? तो इसे होस्ट कर रही है ऑस्ट्रेलिया। जैसे क्या लिखा है, बहुराष्ट्रीय, यानी कि बहुत सारी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। जैसे कि मैंने एक न्यूज़पेपर की कटिंग यहाँ ऐड कर ली है और मैंने Telegram में शेयर किया भी था। देखो इसमें Malaysia, Indonesia, Philippines, South Korea, Australia, Bharat, America, Germany, France, Britain, Japan. अब इन कंट्रीज के नाम तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन बहुपक्षीय है, मतलब कि बहुत सारी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। जैसे कि मिलन एक्सरसाइज आप लोगों ने पढ़ी होगी ना, जिसमें बहुत सारी कंट्री पार्टिसिपेट करती है, सेम वैसे ही पिच ब्लैक जिसमें बहुत सारी कंट्री पार्टिसिपेट कर रही है। डार्विन ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया गया है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल हो जाएगी कैनबरा, करेंसी हो जाएगी डॉलर, प्राइम मिनिस्टर अब एंथनी अल्बनीज है, पहले स्कॉट मॉरिसन थे। और दुनिया का सबसे बड़ा पौधा जो कि 180 किलोमीटर तक फैला हुआ है, ये ऑस्ट्रेलिया में ही पाया गया था। अब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में इस पौधे का नाम बताना है, ठीक है। पर्टिकुलर यदि हम देखें ना तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑसिनडेक्स एक्सरसाइज होती है। ऑप्शन में ब्रिटेन है, ब्रिटेन के साथ भारत की एक कोंकण एक्सरसाइज आप रिलेट कर सकते हो। फिर अजय वॉरियर एक्सरसाइज, ये भी भारत की ब्रिटेन। हमारा आठवां क्वेश्चन है कि हाल ही में किस आ, हाल ही में किस देश में पोलिया रोधी टीकाकरण abhiyan की शुरुआत की गई? तो हमारा जो पड़ोसी है पाकिस्तान, यहाँ अभी हाल ही में यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं शाहबाज शरीफ, इन्होंने बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिला करके यहाँ पोलियो रोधी टीकाकरण abhiyan की शुरुआत की है ताकि देश को पोलियो मुक्त बनाया जा सके। अब पोलियो का डिस्कशन आया है तो यहाँ एक चीज मैं ऐड कर दूं कि भारत में क्या पोलियो के, या आप कह सकते हैं कि भारत को कब पोलियो मुक्त घोषित किया गया था? 2014 में WHO के द्वारा भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था। थोड़ा सा हम जान लेते हैं पाकिस्तान के बारे में। भारत और पाकिस्तान को विभाजित करने वाली जो लाइन है इसे रेड क्लिफ लाइन कहा जाता है। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, पहले कराची थी। और पाकिस्तानी रुपया करेंसी है। शाहबाज शरीफ यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हो जाएंगे। आरिफ अलवी यहाँ के राष्ट्रपति हैं। और सिंधु नदी, सिंधु जल विवाद दोनों देशों के बीच में है। अभी फिर से ना ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में आ गया है। इसके अलावा पाकिस्तान से रिलेटेड हम और क्या रिलेट कर सकते हैं? यहाँ की पहली ट्रांसजेंडर अभी डॉक्टर बनी थी सना मारिन, नहीं सना मारिन तो प्राइम मिनिस्टर है, सना मीर है शायद, सारा गिल, सना मीर तो वो क्रिकेटर हो जाएंगे। मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेती हूँ, सारा गिल ही है मेरे हिसाब से, क्योंकि सारा गिल और सना मीर दोनों में कंफ्यूजन हो रहा है मुझे। हाँ, सारा गिल ही राइट आंसर है, पाकिस्तानी डॉक्टर है यहाँ की। बांग्लादेश से हाल ही के दिनों में हम लोगों ने क्या पढ़ा तो मिताली एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच चलने वाली तीसरी पैसेंजर एक्सप्रेस है। इसके पहले बंधन और मैत्री चलती थी। नेपाल, तो नेपाल से हम ये रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ माउंट एवरेस्ट है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। अ, नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। इस पर चढ़ाई करने वाले, इनकी सबसे ज्यादा 26 बार चढ़ाई करने वाले जो व्यक्ति है कामी रीता शेरपा है। श्रीलंका इस समय आर्थिक आपातकाल से गुजर रहा है। अभी हाल ही में रनिल विक्रमसिंघे यहाँ के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने बने हैं। अगला प्रश्न, अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप 2022 इसमें महिला, किस महिला पहलवान ने सिल्वर मेडल जीता है? तो अभी हाल ही में जो प्रिया मलिक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। प्रिया मलिक ने जापान की आयोनो मोरो को हरा करके सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिया है। अब कंफ्यूज करने के लिए मिलते जुलते नाम दे सकते हैं आप लोगों को, जैसे कि प्रिया मलिक सिमिलर नाम है अंशु मलिक, तो अंशु मलिक ने ना कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत को सिल्वर मेडल दिलाया था। ये कुश्ती से रिलेटेड हो जाएंगी। वैसे ही कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत को गोल्ड दिलाया था पहलवान साक्षी मलिक ने। निखत जरीन, ये बस याद रखना, ये बॉक्सिंग से रिलेटेड है और इन्होंने भी भारत को कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल दिलाया था। ये लास्ट का क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है कि फीफा ने अभी हाल ही में किस देश के फुटबॉल महासंघ को निलंबित किया है। तो फीफा के द्वारा इतिहास में पहली बार अपने देश यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन इसे निलंबित कर दिया। कुछ रूल रेगुलेशन उसके ब्रेक करने की वजह से 85 साल के इतिहास में फीफा ने भारत को निलंबित किया है। लास्ट ईयर चाड और पाकिस्तान को भी निलंबित किया था। फीफा यानी कि federation international the football association 1904 में इसकी स्थापना हुई। ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर और गियानी इन्फेंटिनो इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। और फीफा से आप ये रिलेट कर सकते हो कि, अ, इंडिया की क्या रैंकिंग है। फीफा की रिसेंट रैंकिंग में भारत 104 स्थान पर है। और फीफा मेंस वर्ल्ड कप जो कि 2022 का है ना, इसे कतर होस्ट कर रहा है। फिर जो नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट बार होगा, जैसे 4-4 साल में होता है, तो 2026 में जब होगा तो इसे 3 कंट्री मिलके होस्ट करेंगी, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा। मैंने कल आप लोगों से पूछा था कि जो सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था दिल्ली। आज का सवाल है एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट ये कहाँ शुरू किया गया है? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Telegram पर जरूर फॉलो कर लेंगे ताकि आप लोग डेली की क्विज सॉल्व कर सकें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.